मैं Naveen Kumar Yadav, lecturer in political science, राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय सिठाना में कार्यरत हूँ। विद्यालय शिक्षा विभाग हरियाणा सरकार के एजुसेट टेलीकास्ट कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक रूप से स्वागत करता हूँ। कक्षा 12 राजनीतिक विज्ञान पाठ दो दो ध्रुवीयता का अंत, भाग दो पर आज हम चर्चा करेंगे और इस जो है व्याख्यान में हम चर्चा करेंगे कि दो ध्रुवीयता क्या थी और दो ध्रुवीयता कैसे जो है पतन की ओर गई, साथ में शॉक थेरेपी और विभिन्न जो है महत्वपूर्ण विषयों पर आज हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि व्याख्यान के उद्देश्य क्या है। तो व्याख्यान के जो उद्देश्य हैं वो पहला है सोवियत संघ में साम्यवादी व्यवस्था और साम्यवादी शासन के बाद सोवियत गणराज्य द्वारा अपनाई गई शॉक थेरेपी की विस्तृत जानकारी देना। साथ में जो है शॉक थेरेपी के क्या परिणाम निकले और सोवियत संघ गणराज्यों के संघर्ष और तनाव की जानकारी देना, अर्थात बाल्कन समस्या, और इसके साथ साथ पूर्व सोवियत जो देश थे उनके साथ भारत के कैसे संबंध थे उन पर भी हम नज़र डालेंगे। प्यारे बच्चों, अब हम व्याख्यान के क्षेत्र पर नज़र डालते हैं कि इस व्याख्यान का हमारा जो क्षेत्र है वो सबसे पहले सोवियत संघ में समाजवादी जो माफ़ कीजिए, साम्यवादी शासन व्यवस्था पर हम चर्चा करेंगे कि कब से इसकी शुरुआत हुई और कब से जो है कब तक रही साम्यवादी व्यवस्था। साथ में शॉक थेरेपी क्या है, शॉक थेरेपी इसके क्या परिणाम निकले, शॉक थेरेपी किसने अपनाई और इसके अपनाने के क्या कारण थे, इस पर भी चर्चा करेंगे। साथ में सोवियत संघ के संघर्ष और तनाव से उपजी स्थिति और भारत पर उसका क्या प्रभाव पड़ा उस पर भी चर्चा करेंगे। और अंतिम जो विषय है भारत और सोवियत संघ के संबंध या वर्तमान में भारत और रूस संबंधों पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम साम्यवादी जो व्यवस्था सोवियत संघ में थी उस पर नज़र डालते हैं। 1917 से पहले रूस था और बोल्शेविक क्रांति 1917 के बाद में 15 गणराज्यों को मिला करके सोवियत संघ की स्थापना की गई थी। और जो सोवियत 1917 की बोल्शेविक क्रांति थी वो 1917 की बोल्शेविक क्रांति समाजवादी सिद्धांतों से प्रेरित थी और उसका मुख्य जो उद्देश्य था वो पूंजीवाद का विरोध करना था और साम्यवाद की ओर बढ़ना था सोवियत संघ का। तो इसमें कौन-कौन से प्रमुख नेता रहे उसके बारे में भी हम अभी चर्चा करेंगे। तो जो साम्यवादी व्यवस्था पूंजीवाद के विरोध में अपनाई गई थी, क्योंकि 1917 से पहले रूस में पूंजीवादी व्यवस्था थी और जिसके कारण किसान, श्रमिक और मजदूर सभी वर्ग काफ़ी हद तक परेशान थे। तो बोल्शेविक जो थे उस ये भी आपके मन में हो सकता है कि एक प्रश्न हो कि बोल्शेविक कौन थे। तो रूस की जो मजदूर दल के जो बहुसंख्यक लोग थे उनको बोल्शेविक कहा जाता है और जो अल्पसंख्यक थे इसी पार्टी के उनको मेंशेविक कहा जाता है। तो बहुसंख्यक था उनका 1917 से लेकर के उन्नीस सौ इक्यानवे तक किसी न किसी रूप में उन बोल्शेविकों का, उस साम्यवादी व्यवस्था के प्रचारकों का जो है शासन रहा, उसी पर हम चर्चा करेंगे। इसी दौर में सबसे पहले आते हैं व्लादिमीर लेनिन, कि व्लादिमीर लेनिन कौन थे और उनका क्या जो है सोवियत संघ गणराज्य में उनका क्या योगदान रहा, उस पर ही चर्चा करेंगे। सबसे पहले है कि बोल्शेविक कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक थे व्लादिमीर लेनिन और इन्हीं के द्वारा ही कम्युनिस्ट पार्टी की संस्थापना की थी और जो है बोल्शेविकों के नेता थे। साथ में 1917 की रूसी क्रांति के नायक रहे, जो 1917 की बोल्शेविक क्रांति पूंजीवाद के विरोध में हुई थी, उसमें नायक बनकर उभरे और इन्हीं के द्वारा जो है पूंजीवाद का विरोध किया गया था। धीरे धीरे साम्यवादी व्यवस्था रूस में स्थापित की गई थी। और क्रांति के बाद सबसे कठिन दौर जहां रूस सोवियत संघ रहा प्रारंभिक दौर में 1917 से 1924 तक, तो उस समय जो है इनके ही दौर में हुआ। उस समय रूस की अर्थव्यवस्था काफ़ी कमज़ोर हो गई थी। प्रथम विश्व युद्ध में रूस को बहुत बड़े स्तर पर जन और धन की जो है अपार क्षति सहनी पड़ी थी, जिसके कारण कठिन दौर था। अर्थव्यवस्था काफ़ी कमज़ोर हो गई थी, उद्योगों में प्रोडक्शन कम हो गया था। साथ साथ में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है जो पहचान सोवियत संघ को मिलनी चाहिए थी वो भी नहीं मिल रही थी। तो 1917 से लेकर के 1924 तक एक बहुत कठिन दौर जो है सोवियत संघ का माना जाता है। तो उस समय सोवियत संघ के नेता थे व्लादिमीर लेनिन। अंतिम है सोवियत समाजवादी गणराज्य के संस्थापक और अध्यक्ष, क्योंकि हमने पहले भी बात की है कि साम्यवादी जो व्यवस्था थी वो समाजवादी और गणराज्य से प्रेरित थी, उन सिद्धांतों से प्रेरित थी और पूंजीवाद का ये सिद्धांत विरोध करता है, तो वहाँ के संस्थापक व्लादिमीर लेनिन माने जाते हैं। और अंतिम है मार्क्सवादी सिद्धांत के समर्थक और साम्यवाद के समर्थक। इसका अर्थ यही है कि कार्ल मार्क्स जो कि मार्क्सवाद सिद्धांत के जन्मदाता थे, उनका मानना था कि विश्व में केवल जो समाज में है दो प्रकार के लोग हैं, एक शोषित लोग हैं, एक शोषक वर्ग है, एक शोषित वर्ग है। तो जो लोग शोषित वर्ग वह वर्ग है जो जिसका जो है शोषण किया गया है और जो शोषक वर्ग वो वर्ग है जिसने जो है जन श्रमिकों का शोषण किया है। अर्थात साधारण शब्दों में भी अगर हम बात करें तो जो पूंजीवादी व्यवस्था में है, ज़्यादातर पूंजीवादी व्यवस्था में उद्योगों से उत्पन्न लाभ का अधिकतर हिस्सा जो है उद्योग मालिकों को जाता है, मजदूरों को उसमें कोई भी जो है फायदा या लाभ का हिस्सा या उनको हिस्सेदार नहीं बनाया जाता। तो कार्ल मार्क्स भी इसका विरोध करते थे। आने वाले समय में व्लादिमीर लेनिन जब सत्ता में आए तो उन्होंने भी जो है पूंजीवादी व्यवस्था का काफ़ी विरोध किया था। दूसरे महत्वपूर्ण जो व्यक्ति थे सोवियत संघ के, वो थे जोसेफ स्टालिन। उनके लेनिन के उत्तराधिकारी थे, अर्थात 1924 के बाद जो है अस्तित्व में आए और सोवियत संघ को मजबूत बनाने में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा। हालाँकि व्लादिमीर लेनिन के समय तो कुछ ऐसा संकट का दौर था, लेकिन बाद में धीरे धीरे जो है सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था काफ़ी मजबूत हुई थी, तो उसमें जोसेफ स्टालिन का भी बहुत बड़ा योगदान था। और 1924 से 1935 तक इन्होंने नेतृत्व किया था। और ख़ास बात ये थी कि जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ तो जो है जोसेफ स्टालिन उस समय सोवियत संघ के नेता थे और ये भी दूसरे विश्व युद्ध में जीत का श्रेय भी जोसेफ स्टालिन को जाता है। और शीत युद्ध के प्रारंभिक जो दौर में थे और उस समय भी जोसेफ स्टालिन सोवियत संघ के नेता थे। औद्योगिकरण को तेजी से बढ़ावा दिया गया। हालाँकि उस समय जो पूंजीवादी व्यवस्था का विरोध कर रहे थे, उद्योगों को जो है प्रोडक्शन बहुत कम हो रहा था, उद्योगों की जो है ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जा रहा था। केवल मॉस्को और जो है एक मॉस्को और मॉस्को और एक अन्य शहर, जो केवल दो ही औद्योगिक शहर रूस के थे, बाकी सभी के सभी जगह पर जो सामूहिक रूप से खेती की जाती थी, तो उन्होंने औद्योगिकरण की प्रक्रिया को तेजी से बढ़ाया, जिसमें काफ़ी उनको मदद मिली थी औद्योगिकरण में। और दूसरे विश्व युद्ध में जीत के हीरो रहे, जैसे हमने पहले चर्चा की है कि जोसेफ स्टालिन को दूसरे विश्व युद्ध में जीत का हीरो माना जाता था। हालाँकि दूसरे विश्व युद्ध के प्रारंभिक दौर में, अर्थात उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर के 1945 तक जो दूसरा विश्व युद्ध चला, तो उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर के 41 तक हालाँकि जर्मनी को काफ़ी सफलता मिली थी और रूस के बहुत बड़े क्षेत्र पर उन्होंने अधिकार कर लिया गया था। लेकिन जोसेफ स्टालिन की कुछ ऐसी नीतियां थी जहां पर रूस का पश्चिमी भाग था जो अलास्का से नज़दीक का जो क्षेत्र था तो वहाँ पर जो है एक रणनीति के तहत ज़्यादातर जो जर्मनी के सैनिक थे उनको लगातार उस क्षेत्र में वो आगे बढ़ते जा रहे थे और सोवियत सोवियत संघ के सैनिक एक निश्चित प्लानिंग के साथ वो पीछे हटते जा रहे थे। जब वो कुछ समय दो महीने निकलने के बाद जो है सर्दियाँ शुरू हुई तो उस सर्दियों को जो जर्मनी के सैनिक थे वो सहने के आदि नहीं थे और उसके बाद जो है जाने के रास्ते भी सारे लगभग उनके लौटने के बंद हो गए थे और जिनके कारण जो है जर्मनी को दूसरे विश्व युद्ध में घुटने टेकने पड़े, काफ़ी सैनिक वहाँ मारे गए और ये रणनीति जो थी जोसेफ स्टालिन को उसका श्रेय जाता है और प्रारंभिक दौर में भी शीत युद्ध में उनकी काफ़ी अहम भूमिका थी। और तानाशाही रवैये के लिए प्रसिद्ध थे क्योंकि साम्यवादी व्यवस्था केंद्रीय जो है नीति पर आधारित होती है तो इसको बढ़ावा देने का भी श्रेय जोसेफ स्टालिन को जाता है। निकिता ख्रुश्चेव, प्यारे बच्चों, ये निकिता ख्रुश्चेव का फोटो है जो कि सोवियत संघ के उन्नीस सौ तिरपन से लेकर के चौसठ तक, यानी कि शीत युद्ध का जो पीक दौर माना जाता है, उस समय राष्ट्रपति रहे और उस समय सोवियत संघ का प्रतिनिधित्व किया और न केवल प्रतिनिधित्व किया बल्कि अमेरिकी वर्चस्व को भी उन्होंने काफी हद तक जो है कम करने का कोशिश की थी। साथ में स्टालिन की नेतृत्व शैली के आलोचक थे। निकिता ख्रुश्चेव थोड़ा सा जो है समाजवादी व्यवस्था पर आधारित शासन चाहते थे और साम्यवादी व्यवस्था को जो है धीरे धीरे कम करना चाहते थे, इसलिए वो स्टालिन की जो केंद्रीय नीति थी उनका विरोध वो करते थे। और 1956 में सुधार जो है उन्होंने काफ़ी सुधार लागू किए गए, जिसमें जो है सामूहिक खेतीकरण को ख़त्म किया गया, किसानों को भूमि का मालिक बनाया गया और धीरे धीरे जो है उससे प्रोडक्शन या सुधार जो शामिल हुए, तो कुछ महत्वपूर्ण ऐसे सुधार किए जिसके भविष्य में जो है सोवियत संघ के विकास में काफ़ी मददगार साबित हुए। और क्यूबा मिसाइल संकट के समय जो है इन्हीं के समय हुआ। क्यूबा मिसाइल संकट उन्नीस सौ बासठ में हुआ और क्यूबा मिसाइल संकट को शीत युद्ध का पीक ये दौर कहा जाता है। और उस समय जो है क्यूबा जो कि अमेरिका के साथ लगता हुआ एक छोटा सा देश है और इसी के जो कि क्यूबा साम्यवादी व्यवस्था को मानता था और अमेरिका के साथ लगता था, तो उस समय राष्ट्रपति निकिता ख्रुश्चेव ने अमेरिका के विरुद्ध ही क्यूबा में मिसाइलें तैनात कर दी थी, जो परमाणु मिसाइल थी, और अमेरिका को इसको काफ़ी बाद समय पता चला, लेकिन इसके कारण धीरे धीरे दोनों देशों के आपसी सहयोग से, आपसी बातचीत के रास्ते से ये क्यूबा मिसाइल संकट जो है हल किया गया। हालाँकि क्यूबा मिसाइल संकट को विश्व में ऐसा तनाव का दौर माना जाता है जिसमें ऐसा महसूस हो रहा था कि कभी भी जो है तीसरा विश्व युद्ध शुरू हो सकता है। अब की बार अगर तीसरा विश्व युद्ध समाप्त शुरू हुआ तो विश्व के लगभग बहुत सारा जो है क्षेत्र विनाश के कगार पर चला जाएगा। अंतिम राष्ट्रपति थे मिखाइल गोर्बाचेव, जो काफ़ी चर्चा में रहे। सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति उन्नीस से 1981 तक 11 मार्च 1985 11 मार्च 1985 से लेकर के उन्नीस सौ इक्यानवे तक जो है रूस की सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति रहे। 11 मार्च उन्नीस को वो जो है सोवियत संघ के महासचिव बने और उन्नीस सौ अट्ठासी में सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति के रूप में शपथ उन्होंने ली। हालाँकि 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। तो उनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण चीज़ है प्यारे बच्चों, शीत युद्ध की समाप्ति में अहम योगदान, वे चाहते थे कि दोनों देश जितना आपसी तनाव में बल और धन का प्रयोग कर रहे हैं उनको अपने विकास में ये प्रयोग करना चाहिए, इसलिए वो शीत युद्ध को समाप्त करने के पक्ष में थे और धीरे धीरे समाप्ति की ओर वो ले गए और आर्थिक सुधारों का प्रयास किए लिए जाने जाते हैं। हालाँकि उन्होंने बहुत सारे ऐसे आर्थिक हालात, आर्थिक सुधारों के प्रयास किए थे, लेकिन उनको नाकामयाबी हासिल हुई थी। उनमें से कुछ ऐसे सुधार थे जिनमें केंद्रीय जो मूल ढांचा था उस केंद्रीय मूल ढांचा को बदलने के लेकर के उनकी जो नीति थी उनकी आलोचना की गई, या कुछ ऐसे खुलापन जो सरकारी संस्थाओं में दिया गया जिसके कारण व्यक्ति अपनी अभिव्यक्ति प्रकट कर सकते थे। तो ऐसी कुछ नीतियां थी जिनकी आर्थिक सुधारों में कुछ ना कुछ कमी रही, उसकी आलोचना की जाती है। जर्मनी एकीकरण में सहायक रहे और जर्मनी का एकीकरण 1990 में हुआ और क्योंकि पूर्वी जर्मनी का जो अधिकार था वो सोवियत संघ के अधिकार क्षेत्र में था और पश्चिमी जर्मनी अमेरिका के उसमें था, तो 90 में जो है जर्मनी के एकीकरण में इन्होंने काफ़ी सहायता की थी। सोवियत संघ विखंडन का आरोप उन पर लगा। उनका मानना था कि सोवियत संघ के जितने पंद्रह गणराज्य हैं उनको एक करने में मिखाइल गोर्बाचेव नाकाम रहे और आखिरकार जो है 26 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को सोवियत संघ का विखंडन हो गया। उनके कारण जो है मिखाइल गोर्बाचेव को ही उनका कारण मानते हैं। अब बात करते हैं शॉक थेरेपी।
शोक थेरेपी किसने अपनाई और शोक थेरेपी क्या है, इस पर प्यारे बच्चों दूसरे महत्वपूर्ण टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले शोक थेरेपी का क्या अर्थ है और शोक थेरेपी अपनाई किसने? तो शोक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ है आघात पहुंचाकर इलाज करना। और अगर हम राजनीति की भाषा में देखें तो सोवियत संघ के जो पंद्रह गणराज्य थे, उन्होंने अपनी साम्यवादी व्यवस्था को छोड़ करके पूंजीवादी व्यवस्था जो अपनाई, तो उस तेजी से जो है साम्यवादी व्यवस्था को छोड़कर पूंजीवादी व्यवस्था को अपनाना शोक थेरेपी के नाम से जाना जाता था। विशेषज्ञों का मानना था कि जो साम्यवादी व्यवस्था उन्होंने अचानक छोड़ करके पूंजीवादी व्यवस्था अपनाई, यही शोक थेरेपी का कारण रहा, बल्कि उनको बदलाव धीरे धीरे करना चाहिए था। अब है कि शोक थेरेपी अपनाई किसने, तो शोक थेरेपी सोवियत संघ के जो पंद्रह गणराज्य थे उन्होंने अपनाई थी। नेक्स्ट है शोक थेरेपी पंद्रह गणराज्यों ने अपनाई थी, साथ में शोक थेरेपी की शुरुआत और शोक थेरेपी की निर्देशित। तो शोक थेरेपी की जो शुरुआत हुई थी, ऐसा माना जाता है कि सोवियत संघ के विखंडन से ही दो तीन साल पहले से शुरू हो गई थी, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जो है सोवियत संघ के एक बड़े स्तर पर शोक थेरेपी का प्रयोग किया जाने लगा। और शोक थेरेपी का निर्देशित की हम बात करें तो ये एक सोची समझी भी व्यवस्था हम कह सकते हैं कि वर्ल्ड बैंक और जो है अमेरिका के द्वारा, विश्व बैंक और अमेरिका के द्वारा निर्देशित थी। उनका मानना था कि धीरे धीरे जिन जो पंद्रह सोवियत गणराज्य हैं उनकी अर्थव्यवस्था को किसी ना किसी रूप में जो है उसमें हलचल पैदा की जाए, ऐसी स्थिरता पैदा की जाए, तो उनके द्वारा ये निर्देशित। प्यारे बच्चों, अब हम शोक थेरेपी के परिणामों के बारे में चर्चा करेंगे कि शोक थेरेपी जो कि सोवियत गणराज्यों ने अपनाई थी उसके परिणाम क्या निकले। तो सबसे पहले था कि अर्थव्यवस्था सुधरने की अपेक्षा संकट के भंवर में फंस गई। जो सोवियत संघ के पंद्रह गणराज्य थे अपनी साम्यवादी व्यवस्था को छोड़ करके पूंजीवादी व्यवस्था को अचानक अपनाया था, इसके कारण जो है उनकी अर्थव्यवस्था सुधरने की अपेक्षा जो है उनका अर्थव्यवस्था काफ़ी खराब हो गई थी। दूसरा है रूस की मुद्रा रूबल की जो है मूल्य में गिरावट आ गई थी। जो रूस की जो मुद्रा थी रूबल, उसका अवमान्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसका जो अवमान्य मूल्य है वो काफ़ी कम हो गया था। मुद्रास्फीति की दर इतनी बढ़ गई थी कि लोगों के पास जो भी जमा पूंजी थी वो लगभग जाती रही। आगे है खाद्यान्न संकट उत्पन्न हुआ। 1900 जो है तिरानवे चौरानवे के आसपास रूस को रूस में खाद्यान्न संकट पैदा हुआ। रूस को विभिन्न देशों से आयात करना पड़ा और जबकि रूस विभिन्न देशों को खाद्यान्न जो है निर्यात किससे पहले करता था, लेकिन इसके बाद में जो है खेती का जो समूहीकरण की प्रक्रिया खत्म की गई थी तो उसका एक ऐसा दौर गुजरा जिसमें काफ़ी खाद्यान्न संकट उत्पन्न हुआ।
नेक्स्ट है सामाजिक व्यवस्था को नष्ट करना। तो उस समय ये अपनाया गया कि ये माना गया कि पूंजीवादी व्यवस्था के आधार पर जितनी भी सामाजिक व्यवस्था थी, वो चाहे गरीब और दलित या अपंग हैं या जो वृद्ध लोग हैं, उनको वित्तीय सहायता दी जाती थी, वो भी बंद किया गया। उनका मानना था कि इससे देश की अर्थव्यवस्था पर बोझ बढ़ता है। इसके साथ साथ प्यारे बच्चों, स्वास्थ्य सेवाओं की समाप्ति की गई। इसका अर्थ यही है कि एक जनसाधारण के लिए, एक गरीब व्यक्ति के लिए स्वास्थ्य सेवाएँ पाना काफ़ी मुश्किल हो गया था, इलाज काफ़ी महँगा हो गया था, किसी प्रकार की उनको कोई छूट नहीं दी गई थी स्वास्थ्य सेवाओं में, वो ख़त्म कर दी गई थी। तो अब सबके लिए जो है स्वास्थ्य काफ़ी महँगा हो गया था। माफिया वर्ग का बोलबाला हुआ शोक थेरेपी के कारण जो जितने भी बड़े जो है सामंत थे, जितने भी बड़े औद्योगिक जो उद्योग औद्योगिक घराने थे या इसके साथ साथ में बड़े जमींदार थे, उन्होंने स्टॉक करना शुरू कर दिया, जिसके कारण जो है रूस में खाद्यान्न की कीमतें लगातार बढ़ गई और इसके कारण जो है आम जन तक काफ़ी जो खाद्यान्न की आपूर्ति थी वो काफ़ी कठिन हो गई थी। साथ में आर्थिक असमानता में वृद्धि हुई, क्योंकि जब उन देशों ने साम्यवादी व्यवस्था को छोड़ करके वापस पूंजीवादी व्यवस्था को अचानक अपनाया था, जिसके कारण जो है आर्थिक असमानता में वृद्धि हुई। अमीर लोग काफ़ी अमीर होते चले गए क्योंकि उनका संसाधनों पर अधिकार था और गरीब जो व्यक्ति थे, जिसमें श्रमिक थे, किसान थे, छोटे मजदूर थे, इन पे सभी के सभी जो है जीवन यापन के लिए काफ़ी मशक्क़त उनको करनी पड़ी थी। उसके बाद हम बात करते हैं कि शॉक थेरेपी का क्या प्रभाव अच्छे रहे या नहीं रहे, इस पर भी थोड़ी सी चर्चा करते हैं कि शॉक थेरेपी की एक तो अर्थव्यवस्था में सुधार हुआ, लगभग 10 वर्षों के बाद में शॉक थेरेपी के अपनाने के 10 वर्षों बाद जो है अर्थव्यवस्था में सुधार देखने को मिला और निर्यात को बढ़ावा मिला। सोवियत संघ के गणराज्य जितने थे उनके पास प्राकृतिक संसाधनों की बहुतायत थी, वो चाहे तेल है या इसके साथ साथ में ऐसे संसाधन हैं जो प्राकृतिक कोयला के भंडार हैं, एक गैस पाइपलाइन है, जिनके द्वारा जो है निर्यात को बढ़ावा मिला और अर्थव्यवस्था में सुधार हुआ। और मुआवजे में वृद्धि, मुआवजे में वृद्धि का अर्थ ये था कि सोवियत गणराज्य विभिन्न गणराज्यों में गैस पाइपलाइन के रूप में एक बड़ी राशि मुआवजे के रूप में उन गणराज्यों को दी जाती थी। या आप कह सकते हैं कि उस पाइपलाइन जब सोवियत गणराज्य से होकर के जो पाइपलाइन गुजरती थी उसका मुआवजे के रूप में उन गणराज्यों को धनराशि मिलती थी, जिसमें काफ़ी वृद्धि हुई। साथ में खेती का आधुनिकीकरण किया गया, क्योंकि इससे पहले खेती का सामूहिकीकरण किया गया था और उसको छोड़ करके खेती का आधुनिकीकरण किया गया ताकि उत्पादन में वृद्धि किया जा सके।
और प्यारे बच्चों, अब हम बात करेंगे इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल। तो इसका अर्थ यही था कि सोवियत संघ के जो गणराज्य थे, उनके जो उद्योग थे, उनके शोक थेरेपी के कारण जो है उनके हालात बहुत ख़राब हो गए थे। उनमें उत्पादन के लिए कच्चे माल की प्राप्ति नहीं हो रही थी। सारा का सारा जो है उत्पादन पर नियंत्रण नहीं रहा था और जो उद्योग थे वो बिकने के कगार पे थे और बिकने के समय उनके औने पौने दाम लगाए जा रहे थे और इसे ही इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल के नाम से जानी जाती है, जो सोवियत संघ के गणराज्यों में लगी। प्यारे बच्चों, अब हम बात करेंगे भारत और रूस के आपसी संबंध या भारत और सोवियत गणराज्य के आपसी संबंधों पर हम चर्चा करेंगे। और किसी भी देशों के जो आपसी संबंध है वो कुछ एक महत्वपूर्ण विषयों पर आधारित होते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम उसी पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं आर्थिक और राजनीतिक संबंध। सबसे पहले हम बात करें कि राजनीतिक संबंध किसी भी देश के मध्य अगर व्यापार है, आर्थिक संबंध है, राजनीतिक संबंध है, सबसे पहले सबसे अधिक महत्वपूर्ण राजनीतिक संबंध है। अगर राजनीतिक संबंध किसी एक देश के दूसरे देश के साथ बेहतर संबंध है तो अन्य जो है संबंध काफ़ी अच्छे से जो है भविष्य में जाते हैं। और आर्थिक संबंध की अगर हम चर्चा करें तो आर्थिक संबंध में हम जितने भी देश में बड़ी परियोजनाएँ हैं, वो चाहे भाखड़ा बाँध से संबंधित हो या बड़े उद्योग से संबंधित हो या जो से पर, ताप विद्युत घर से संबंधित हो, तो बहुत सारी आर्थिक क्रियाएँ जो हैं हमने सोवियत संघ के सहयोग से हमारे देश में लगाई गई थी। और भारत और राजनीतिक संबंध पे थोड़ी सी हम चर्चा करें तो भारत और सोवियत संघ के रिश्तों की शुरुआत हुई थी 1971 भारत पाकिस्तान युद्ध के समय, क्योंकि एशिया में चीन, अमेरिका और पाकिस्तान के द्वारा एक नई समीकरण बन रहे थे, तो ऐसी अवस्था में भी हमें किसी ऐसे साथी की ज़रूरत है जो मुसीबत के समय हमारे साथ देश के, तो हमने सोवियत संघ के साथ 1971 में 20 वर्षीय संधि की थी, जो लगातार जो है अब भी जारी है। आगे है सैन्य संबंध और सांस्कृतिक संबंध। सांस्कृतिक संबंध भी हमारे सोवियत संघ के साथ काफ़ी मधुर है। और जहाँ तक सैन्य संबंधों की बात करें तो हमारे देश के बहुत बड़े हिस्से पर सेना के बहुत बड़े साजो सामान जो है सोवियत संघ से और रूस से ही आयातित हैं, और जिसमें एम आई सेवन हेलीकॉप्टर है और वी फाइव हेलीकॉप्टर हैं, ये सभी के सभी सोवियत संघ और रूस से हमने निर्यात किया। इसके साथ साथ हमने जो है बयालीस सुखोई तीस को भी विमान जो लड़ाकू विमान है तीसरी पीढ़ी के, वो भी हमने जो है सोवियत संघ और रूस से ही निर्यात किए हैं। और आगे हम बात करते हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी की रूस यात्रा। अटल बिहारी वाजपेयी जी उन्नीस निन्यानवे से लेकर 2004 तक देश के प्रधानमंत्री रहे। तो इस शासन काल में उन्होंने दो चार से छः नवंबर 2001 को रूस की यात्रा की थी और उसमें हमने रक्षा और जो है ऊर्जा और रेलवे के काफ़ी महत्वपूर्ण समझौते किए थे जो भविष्य में देश के विकास में योगदान दे रहे थे। इसके साथ जो है कुडनकुलम परमाणु विद्युत केंद्रों की स्थापना के लिए आवश्यक आपूर्ति आपूर्ति करना, जिसमें कुडनकुलम परमाणु संयंत्र तमिलनाडु के तमिलनाडु में समुद्र के किनारे स्थित है, जो कि परमाणु विद्युत ताप केंद्र है और इसी के द्वारा जो उसके कच्चे जो माल के रूप में जो प्राप्त होता था उसकी आपूर्ति रूस से ही होती है, उस पर समझौता हुआ। और इसके साथ साथ टेक्नोलॉजी केंद्रों में सहयोग करना कि किसी भी देश के विकास में सूचना और प्रौद्योगिकी का बहुत बड़ा अहम योगदान है, तो उसमें उनका जो है सहयोग हमारा रूस ने किया, साथ में शिक्षा में सहयोग किया। बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में ऐसे कार्यक्रम प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं जो भारतीय भारतीयों को उसमें रोजगार के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में भविष्य में मददगार साबित होंगे। प्यारे बच्चों, अब हम बात करते हैं मॉस्को घोषणा पत्र। मॉस्को घोषणा पत्र में जो है उस समय परिवहन और ऊर्जा और कृषि पर जो है दोनों देशों के जो सेन, दोनों देशों के राष्ट्राध्यक्षों के मध्य एक समझौता हुआ, जिसमें परिवहन, ऊर्जा और कृषि के विषयों पर आगे साझेदारी बढ़ाने पर सहमति हुई। प्यारे बच्चों, आगे हम बात करेंगे रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की भारत यात्रा 2002 और 4 में, और इसमें समय में भी दोनों देशों के साथ आपसी सहयोग पर चर्चा की गई, जिसमें रक्षा, तकनीकी, आर्थिक और व्यापारिक सहयोग, साथ में संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता के दावे का समर्थन करना, साथ में भारत के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह द्वारा बाद में 2005 और 2007 में भी रूस की यात्रा की गई थी। तो रूस हमेशा ही संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की सदाई स्थायी सीट के लिए जो है समर्थन हमेशा किया है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। और उसके साथ जब 2005 से लेकर के 2007 तक डॉक्टर मनमोहन सिंह रूस की यात्रा पे गए तो उनके साथ रक्षा सहयोग, ऊर्जा सहयोग और जो है अंतरिक्ष सहयोग, इन पर काफ़ी समझौते हुए। उस पे बाद हम बात करते हैं व्यापारिक और निवेशिक समझौता और आतंकवाद पर चर्चा। तो भारत और रूस दोनों के दोनों आतंकवाद से ग्रसित रहे हैं। भारत जहां जम्मू कश्मीर में और कुछ पूर्वोत्तर राज्यों में आतंकवादी घटनाएं होती हैं, वैसे ही रूस में चेचन्या एक बहुत बड़ा आतंकी जो है केंद्र रहा है। तो उसको लेकर के दोनों देशों के आतंकवाद पर नीति को लेकर के कुछ समझौते हुए थे। प्यारे बच्चों, आगे हम बात करते हैं रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की जो है 2012 की जो है भारत यात्रा, जिसमें रक्षा समझौता और हल्के जो सुखोई 30 विमान, जो लड़ाकू विमान हैं, उनकी आपूर्ति, उनकी खरीदारी के लिए समझौता किया गया, जिससे देश के सेना को काफ़ी मजबूती मिली। साथ में एम आई जो फाइव हेलीकॉप्टर की खरीद पर भी समझौता किया गया, जिनकी आपूर्ति वर्तमान समय में भी जारी है। साथ ही प्यारे बच्चों, जो हमारा युद्धपोत है एन आई चक्र, उसको 10 साल के लिए पहली बार हमने लीज पर लिया था। मतलब लीज का है कि उसको हमने जो है किराए पे लिया था और उसके बाद यहाँ पर जो है जितने भी युद्धपोत हैं उनके निर्माण में रूस हमारी सहयोग हमारा सहयोग करेगा, इस पर भी समझौता हुआ था। और इसके साथ पांचवी पीढ़ी के अत्याधुनिक लड़ाकू विमानों के लिए भी समझौता हुआ, क्योंकि इससे पहले हमने मिग इक्कीस जितने भी विमान थे सोवियत संघ से खरीदे थे और जो कि भारतीय सेना के काफ़ी लंबे समय तक जो है मजबूती का आधार रहे थे। और उसके बाद सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल के लिए जो टेक्नोलॉजी यूज की जाती है वो भी हमने रूस के द्वारा ही हमने प्राप्त की है। साथ में सैटेलाइट तकनीक तथा बैंकिंग क्षेत्र में निवेश, ये सारे के सारे जितने भी हमारे सैटेलाइट से संबंधित कार्यक्रम चल रहे हैं, रूस के सहयोग से हम इसको चला रहे हैं। और इसके साथ साथ प्यारे बच्चों, भारत में प्रधानमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का 2015 और 2017 में भी रूस की यात्रा की थी। दोनों देशों के मध्य कई अहम समझौते हुए थे, जिसमें सांस्कृतिक आदान प्रदान समझौता, शिक्षा और व्यापार सहयोग समझौता शामिल है। और इसके साथ जो है कुंडन को कुंडनकुलम जो परमाणु संयंत्र तमिलनाडु में है, उसकी छः यूनिट हैं, जिसमें पांचवी और छठी यूनिट को शुरू करने के लिए समझौता हुआ था। इससे पहले जो कच्चा माल परमाणु जो ताप घरों में यूज किया जाता है उसकी सप्लाई रूस ही करता है, तो उसके लिए भी समझौता हुआ था। साथ में वित्तीय निवेश को प्रोत्साहन और आतंकवाद पर चर्चा की गई, जो कि जीरो टॉलरेंस की नीति आतंकवाद पर अपनाई जाती है। दोनों देशों के मध्य इस बात पर सहमति हुई। और उसके दोनों देशों के हम बात करें 2017 के बाद संबंधों पर, वो भी एक नया आयाम जो है भारतीय राजनीति में दोनों देशों के समझौते से लागू हुआ है। और उसमें यातायात है, जिसमें रेलवे हैं, अत्याधुनिक ऐसे मोटर गाड़ियां उद्योग हैं, और साथ में रेलवे परिवहन के साथ साथ प्रशिक्षण, रेलवे लाइन की बिछाने के जो तेज़ी से बनाई जाने वाली जितनी भी मशीनें हैं वो निर्यात की आयात की गई रूस से, अंतरिक्ष विज्ञान में उनका सहयोग लिया गया, साइबर सुरक्षा में सहयोग लिया गया, जितने भी आपराधिक जो काम होते हैं साइबर सुरक्षा से संबंधित 2017 के बाद इन महत्वपूर्ण विषयों पर जो है हमने रूस के साथ समझौते हुए हैं और इसके साथ सूचना तकनीकियों के क्षेत्र में बढ़ाने पर भी दोनों देशों के मध्य समझौता हुआ है। भविष्य में इस प्रकार जो है दोनों देश सूचना, साइबर, अंतरिक्ष, रेलवे, यातायात पर मिलकर ही काम करेंगे। उसके साथ प्यारे बच्चों, इस व्याख्यान की पुनरावृत्ति करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं रूस के बोल्शेविक क्रांति कब हुई। तो रूस की बोल्शेविक क्रांति प्यारे बच्चों आपको पता है 1917 में हुई थी। अब आप बताएँगे कि व्लादिमीर लेनिन कौन थे? जी हाँ प्यारे बच्चों, व्लादिमीर लेनिन बोल्शेविक नेता और 1917 की क्रांति के जो है नायक रहे थे। क्यूबा मिसाइल संकट के समय सोवियत संघ के नेता कौन थे? तो क्यूबा मिसाइल संकट के समय निकिता क्रुश्चेव जो है सोवियत संघ के नेता थे, जो कि उन्नीस सौ बासठ में ये संकट उत्पन्न हुआ था। सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे? प्यारे बच्चों, सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव थे। और अंतिम प्रश्न है कि शॉक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो शॉक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ है आघात पहुंचाकर इलाज करना। और एक और क्वेश्चन है कि रूस के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? जी हाँ, रूस के वर्तमान राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन है। प्यारे बच्चों, गृह कार्य नोट करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए, सोवियत प्रणाली क्या थी? दूसरा है, मिखाइल गोर्बाचेव के आर्थिक सुधारों का वर्णन कीजिए। तीसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है, शॉक थेरेपी क्या थी, इसके क्या परिणाम निकले? और भारत और रूस के संबंधों पर विस्तार से चर्चा कीजिए। प्यारे बच्चों, ये प्रश्न इस व्याख्यान से संबंधित आपको याद करके आपने कॉपी में नोट करना है और अपने प्राध्यापकों से आपने चेक करवाना है। तो thank you, जय हिंद, जय भारत।